जिनको मालूम है कि इसमें जहर है, वही शांत है। जितने डॉक्तर्स हैं नूट्रीशनल, जिनको नूट्रीशन का बहुत घ्यान है। दिल्ली में एक डॉक्तर जहन है, All India Institute में, जो नूट्रीशन डेपार्टमेंट के हैट बाने जाए। मैंने एक दिन पूछा ये पैप्सी कोला ने चार जहर है कि अगर ये का जहर है लेकिन आप दाऊंगाउं में घुंगं के कहते हैं, तो मैंने उनसे कहा, कि आपके पास जो ग्यान है, उस ग्यान का देश के लिए क्या उप्योग है, आपने ये जो ग्यान हासिल किया, दॉक्टरी की पढ़ाई पढ़ी है, लाखों रुपए इस देश का आपने खर्च किया उसका इस देश को return क्या मिल रहा है। तो किससे पुरसत नहीं है सभाल से नहीं और टेशनल इस डेश की नौजवान पीडियों होजाएंगे। और दुर्भाग ऐई है जिन पास जाहएं जो मर्टीनैशनल कंपनीओं का परदाफास कर सकते हैं जो ये बता सकते हैं कि इनके बनाए हुए सामानों में कोई nutritional value नहीं है। डॉक्टर जेन नहीं मुझको कहा कि Pepsi Cola और कोका कोला में एक पैसे का भी nutritional value नहीं है। और देश के लोग 10 रुपया खर्च कर रहे हैं Pepsi पीने के लिए और कोका पीने के लिए। तो जिस चीज की एक पैसे की एक प्रतिशत भी nutritional value ना हो और वो चीज इस देश में महंगी बिक रही हो दूद से जादा। Pepsi कोला बिकता है 33 रुपय लीटर का और दूद बिकता है 14 रुपय लीटर का तो 14 रुपय लीटर का गाय का दूद और 33 रुपय का carbon dioxide मिलाया हुआ पानी और उसको कहते हैं लहर Pepsi और कहते हैं The Choice of New Generation The Choice of New Generation नहीं है बलकि Choice of New D-Generation है लेकिन करें क्या उसका और उससे भी ज्यादा मुझे गुस्सा तब आता है जब हिंदुस्तान में कुछ कंपनियां अपने Health Tonics बेचती हैं जिनमें Health के नाम पर कुछ नहीं है बॉर्न बीटा, कॉंपलॉन, मॉल्टोवा, हॉरलिक्स, प्रोटिनेक्स ऐसे तमाम तरह के जो Health Tonics दिक रहे हैं डॉक्टर जैन के अनुसार इनमें किसी में भी Health के नाम पर कुछ नहीं है और आप चाहें तो अपने बच्चे को चने का सत्तू खिलाएं जोगा सत्तू खिल बॉर्न बीटा खरीद के तो खाएंगे, लेकिन किसी को आप कहिए कि मुंफली खाओ गुड के साथ तो नहीं खाएगा गुडूज अगर गुड के साथ मुंफली खाएं तो जितनी प्रोटीन उससे मिलती है, जितनी और दूसरी चीज़ें हमको मिलती है, उतनी 100 पैकेट बॉस्ट खाने से नहीं मिल सकती, लेकिन मुश्किल से मुंफली का गुड के साथ खाने का प्रचार तो नहीं है, लेकिन बॉर्न बीटा का प्रचार है, और ये जो बॉर्न बीटा, मॉल्टोवा, इन तमाम चीज़ों में मिलाते क्या हैं, एक बार मैंने डॉक्टर जैंस स कि आपके पास तो All India Institute की इतनी बड़ी लेवरेटरी है, आप जिरा इसमें पता करिए कि ये मिलाते क्या हैं, कैसे बनाते हैं बॉर्न बीटा, तो उन्होंने तीन महीने के बाद मुझे एक लंबी सी चिट्टी बेजी, उसमें हर एक के बारे में लिखा कि देर को बॉर्न ब बॉर्न बिका के नाम, और आप बादार में चले जाएए, मुंफली की खली आपको 20-25 रुपई किलो में मिल जाएगी, गुजरात में तो उससे भी सस्ती मिलेगी, मैं तो मेरे गाउं की बात कर रहा हूं जहां मुंफली होती नहीं बिल्कुल, यहां तो सिंगाना इतना हो होता है गुजरात में, मुश्किल से 20-25 रुपई किलो में खली मिलेगी, उसको वो बेचते हैं 225 रुपई किलो में, और हम लोग तकनी की भाचा में कहते हैं, वैल्यू एडिट हो गया, जेब काटली आपकी और आपके रहें वैल्यू एडिट होगा, उन्हीं डॉक्तर ज जी का नाम है, और बड़ा भारी नाम है, हॉर्लिक्स, कहने में लगता है कि हाँ, कुछ इंपोर्टिट जैसी चीज है, उसके कंटेंट क्या है, कुछ नहीं, उस पे लिखा हुआ है साफ साफ, इट इस मॉल्टिट, मॉल्ट माने ही होता है जोका सत्तू, जोका सत्तू बज से खरीद लीजे, चने का सत्तू बजार से खरीद लीजे, 20-25-30 रुपई किलो में मिलेगा, लेकिन हॉर्लिक्स खरीद ये, तो 160 रुपई में 1 किलो मिलेगा, और ये जितने हेल्थ टॉनिक्स बिक रहे हैं, इन मैसे किसी से भी एक पैसे की हेल्थ नहीं आती, लेकिन मैं जानते हैं? एक दिएएटिक अडवाटिसमेंट आता, एक चोटा सा बच्चा कूते हुए आता जाता, आ एं में कॉमपलॉन बहु हुई एक छोटी बच्ची कहती है, आएं में कॉमपलॉन गर्न, इसका माँनि का है, मैं कॉमपलॉन का बेटा हूँ और बच्ची करिये मेरी शक्ति बूस्ट माने सचिन तेंदुलकर की शक्ति बूस्ट तो सचिन तेंदुलकर की अम्मा को एक आप चिठी लिखिए ये सचिन तेंदुलकर बूस्ट भी के तेंदुलकर बनाए या कोई भी खिलाडी बूस्ट खाके खिलाडी नहीं बसकता एक सबसे ज़्यादा मह अवर होगी उसके शॉट्स में our आप कभी बोरिस बेकर को देखीए लिये छबंग से केला निकालनिकाल करकाथा हमेश्यों नियुकर को शक्ति मिलती है केला खाके working channel में जितनी शक्ति है दुनिया के किसी भी हेल्थ टॉनिक में हो नहीं सकती। लेकिन दुर्भा की क्या है कि इन चीजों का प्रचाह ना के बराबर है।